हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि जो केवीएस की टीजीटी पोस्ट की वैकेंसी निकलती है उनका जो एग्ज़ाम होता है तो कितने मार्क्स का होता है और किस सेक्शन से कितने मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और किस बेस पर इसकी मेरिट बनती है, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि जो केवीएस में टीजीटी की पोस्ट निकलती है वो कौन-कौन सब्जेक्ट की होती है। तो यहाँ पर जो आज देखेंगे हम इस वीडियो में TGT English, TGT Hindi, TGT mathematics, TGT science, TGT social study and Sanskrit. इसकी जो टीजीटी की पोस्ट निकलती है उसका एग्ज़ाम कितने मार्क्स का होता है और किस सेक्शन से क्या-क्या कितने मार्क्स का पूछा जाता है ये देखते हैं। तो यहाँ पर जो आपको है टेस्ट की जो ड्यूरेशन होती है एग्ज़ाम की वो 150 मिनट की होती है, मतलब कि 2 घंटे और 30 मिनट की इसका टोटल टाइम ये होता है। और जो इसमें टोटल क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो 150 होते हैं, ऑब्जेक्टिव टाइप होते हैं और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होते हैं। तो टोटल मार्क्स जो हो गए वो हो गए 150, 150 मार्क्स के 150 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब यहाँ देखते हैं कि जो हमारे पास क्वेश्चन पेपर होता है कितने पार्ट में डिवाइड होता है। तो फर्स्ट जो है हमारा पार्ट वन, पार्ट वन के अंदर आपको जर्नल इंग्लिश पूछी जाएगी और जर्नल हिंदी पूछी जाएगी। और इसके अंदर जो इंग्लिश के क्वेश्चन होंगे वो 10 क्वेश्चन होंगे और हर एक क्वेश्चन जो होगा एक नंबर का होगा, मतलब कि 10 नंबर की आपकी इंग्लिश होगी और 10 नंबर की आपकी हिंदी होगी। ठीक है, तो ये आपका पार्ट वन हो गया। अब पार्ट टू के अंदर आपको जो पूछा जाएगा वो है general knowledge and current affair. इसके अंदर जो है सबसे ज़्यादा क्वेश्चन इसी के पूछे जाएंगे, जो था हमारा 40 क्वेश्चन थे total current affair and general knowledge के। उसके बाद है रीजनिंग। रीजनिंग के आपके जो क्वेश्चन होंगे वो होंगे रीजनिंग एंड एबिलिटी। इसमें आपके रीजनिंग के क्वेश्चन भी होंगे और मैथ्स के क्वेश्चन भी होंगे। ये आपके 40 क्वेश्चन होंगे। कंप्यूटर के जो क्वेश्चन होंगे वो 10 क्वेश्चन होंगे और पेडागॉजी के क्वेश्चन होंगे आपके 40। ठीक है, और पेडागॉजी का जो सिलेबस है आपका वही सिलेबस है जो आपने सी टेट के लिए पढ़ा है और आपने बी एड में जो पढ़ा है, बिल्कुल सेम वही सिलेबस है। ठीक है, उसके बाद आप देखते हैं यहाँ पर जो कितने मार्क्स के क्वेश्चन बनते हैं हमारे पास। तो अगर आप इसको टोटल करें, टोटल नंबर ऑफ़ क्वेश्चन को, तो टोटल करते हैं तो आपके जो बनेंगे 150 क्वेश्चन बनेंगे। तो 150 क्वेश्चन कितने के हो गए, 150 मार्क्स के हो गए। ठीक है, तो इसी बेस पे आपकी मेरिट बनेगी। और उसके बाद आपका जो है 60 नंबर का इंटरव्यू होता है।
साठ नंबर का आपका होगा इंटरव्यू, ठीक है, इंटरव्यू के साठ मार्क्स होंगे। और जो फाइनल सिलेक्शन होगा रिटन टेस्ट और इंटरव्यू के बेस पर, उनका जो वेटेज है रिटन टेस्ट और इंटरव्यू का वो eighty five is to fifteen का है। मतलब जो भी आपके मार्क्स आएंगे डेढ़ सौ में से उसको एट्टी फाइव में कन्वर्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। और जो इंटरव्यू में साठ में से आपके मार्क्स आएंगे उसको पंद्रह में कन्वर्ट कर दिया जाएगा। तो टोटल आपका हंड्रेड परसेंट हो गया, ठीक है। तो इस बेस पर आपकी मेरिट बनी जाएगी, ठीक है। तो ये था हमारा आज का वीडियो। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.